नमस्ते भारत, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं Krishna rawat अपने यूट्यूब चैनल पे आज आपके लिए बहुत ही मज़ेदार वीडियो थ्रोटल वाल कैसे रिपेयर करते हैं लेके आया हूँ। दोस्तों ध्यान से देखना, ये थ्रोटल वाल हम असेंबल कर रहे हैं। इसमें एक गियर आता है दोस्तों, ये जो पड़ा है प्लास्टिक गियर, ये ख़राब हो जाता है या ये स्प्रिंग इसकी टूट जाती है। इस कारण ये ओपन पोजीशन में या क्लोज पोजीशन में स्टक हो जाता है। उस कंडीशन में आपकी गाड़ी P twenty one double zero dash eleven fault generate कर देगी। आपकी गाड़ी में पुअर पिकअप की प्रॉब्लम आएगी, गाड़ी एक्सीलेटर ड्रॉप कर देगी या बंद हो जाएगी। अगर क्लोज पोजीशन में यह जाम हो गया होगा तो आपकी गाड़ी कुछ देर चल के बंद हो जाएगी, फिर वापस स्टार्ट भी हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये इस प्रकार का गियर आता है जिसे हमने रिप्लेस कर दिया है। दोस्तों bs6 में थ्रोटल वाल डीजल गाड़ियों में सभी में आता है, चाहे वे एम सी वी हो, I L C V हो, हैवी कमर्शियल व्हीकल हो। दोस्तों वारंटी में होता है जब तक तो ये ठीक रहता है रिप्लेस करना, कस्टमर के लिहाज से भी और अपनी वारंटी के भी लिहाज से भी। पर जैसे ही आउट ऑफ वारंटी होता है ये दोस्तों हाईली कॉस्टेड होता है, बाईस तेईस हज़ार रुपये का आइटम होता है। तो कस्टमर की सुविधा को ध्यान में रखते हुए अगर ये रिपेयरेबल हो सकता है तो हमें इसे रिपेयर करना है, क्योंकि कहा गया है कि कस्टमर भगवान का रूप होता है और भगवान का ध्यान हमें सबसे पहले रखना है। दोस्तों अभी इसके चाइल्ड पार्ट मार्केट में अवेलेबल होते नहीं हैं, पर भारत एक जुगाड़ू देश है, किसी भी तोड़ चीज़ का तोड़ हम निकाल ही लेते हैं। दोस्तों इसको लगाते समय ध्यान रखना है, आप ऑयल हल्का से ऑयल का यूज़ करें, ये स्मूथ हो जाएगा। लगाकर इसको हम चेक कर लेंगे, अगर ये प्रॉपर काम कर रहा है तभी हम इस इसे गाड़ी में फिटमेंट करेंगे।
ये आप देख सकते हैं, ये इस प्रकार से फिट फिटमेंट होता है। अभी आप देख सकते हैं हम इसको हाथ से ऑपरेट करके देख रहे हैं, ये बिल्कुल ऑपरेट हो रहा है। ये इसमें जो कट होता है, ये इसके बराबर लगना चाहिए। दोस्तों, ज़्यादा इसमें कोई भेद नहीं है, आप भी इसे खोल के रिपेयर कर सकते हैं। कंडीशन बस पार्ट अवेलेबल होना चाहिए। दोस्तों, जब तक वारंटी में होती है हम इसे डिसेंबल नहीं कर सकते क्योंकि वारंटी का मैटर होता है, पर आउट ऑफ वारंटी में हम इसमें कुछ जुगाड़ कर सकते हैं। और मैं सजेस्ट भी नहीं करूँगा दोस्तों कि आपकी गाड़ी वारंटी में है और आप इसमें छेड़खानी करें। ये रबर टाइप की एक पैकिंग आती है दोस्तों इसमें, इसको भी लगाते समय सावधानी पूर्वक हमें फिटमेंट करनी है। अगर ये हल्की सी भी बाहर रह जाती है या फिटमेंट सही नहीं होता है, उस कंडीशन में डस्ट एंट्री इधर से हो जाएगी और ये वापस स्टक हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं, इस प्रकार से यह फिटमेंट होगा। दोस्तों, जैसे बी एस फोर के अंदर शुरू शुरू में डोज़र रिपेयरेबल नहीं थे, पर अब कंडीशन ऐसी हो गई है कि डोज़र का हर एक चाइल्ड पार्ट मार्केट में उपलब्ध है। पूरा डोज़र हमें लेने की ज़रूरत नहीं है। डोज़र बहुत ही महंगा पड़ता था। वही कंडीशन अभी थ्रोटल वाल के साथ है दोस्तों। थ्रोटल वाल हाईली कॉस्टेड होता है। अभी जिस गाड़ी का हम कर रहे हैं यह 610 मॉडल है टाटा का, जो पहले 407 709 आती थी। ऐसा 610 टिप्पर है। इसकी कॉस्ट दोस्तों जो नया आता है उसकी बाईस हज़ार आठ सौ रुपये है, जो कि बहुत ही महंगा है। तो हमें ध्यान रखना है, अगर ये रिपेयरेबल है, रिपेयर होके चल सकता है तो हमें इसे रिपेयर करना है, ना कि रिप्लेस। ये आप देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने इसको फिट कर दिया है। अभी इसको बाहर हम मैनुअली ऑपरेट करके देखेंगे। प्रॉपर अगर फिटमेंट सही है, अगर ये सही काम कर रहा है तो हम इसे गाड़ी में फिट कर देंगे। bs6 में और अधिक जानकारी के लिए दोस्तों अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं ऐसी ही यूनिक जानकारियाँ आपको मेरे चैनल के माध्यम से देता रहूँगा। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये हमने इसको पूरा फिट कर दिया है। अभी हम इसको हाथ से मैनुअली चला के देखेंगे। ये आप देख पा रहे हैं, ये बिल्कुल फ्री हो गया है दोस्तों। ये ऐसे ही चलना चाहिए। ये गाड़ी का मॉडल है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 610 bs6। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो। ये इसकी लोकेशन है दोस्तों, ये टर्बो के वहाँ लगा रहता है। जय हिंद, जय भारत। प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करें।